हाँ जी दोस्तो तेखिए ये एक सीजन जो देख रहे हैं आप मेरी घर के बाहर एक बादल है जो बेकुल काला है और एक बादल जो बेकुल सफेद है ऐसा लग रहा है ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे अदिक काला और सफेद आपस में मर्ज होने के लिए करीब आ रहा है अगर मैं और जूम करूँ तो बस दूरी थोड़ी सी ही बाकी है और ये बुराई जो है वो मर्ज हो जाएगी अच्छाई में एक सोल मर्जिंग को मैं देख रही हूँ एक सफ़ेद काले के एक सोल मर्जिंग आप देख रहा हो एक मर्जिंग देख रहे ौची के कियान बैलेंस हो रहा है एक सबेद काला एक हो रहा है एक बैलनसिंग हो रही है, एक मर्जिंग हो रही है, क्या दर्शाता है ये, क्या दर्शारा है ये, चाहे सबसे पहर तो मुझे इस वकत एक मिलन प्रतीत हो रहा है, जैसे कि एक मर्जिंग हो रही है, एक मिलन हो रहा है, बहुत ही खुबसूरत सा मिलन, चलिए, अब हम आगे इस पर बात करते हैं, पहले इस खुबसूरत सा मिलन को हम देख लेते हैं, और फिर समझते हैं, क्या दर्शारा है, ये मिलन, तो जैसे कि आपने देखा कि सफेद बादल और बिल्कुल सफेद ब्राइट बादल और काले बादल आपस में मर्ज हो रहे हैं इसको देखते जाएए दीरे दीरे और जादा गहराई में मर्ज होएंगे इसे मैं समझ रही थी कि डाक्नेस फेड हो रही है ब्राइटनेस में बट जब मैंने यहाँ पर कुछ आकरती देखी आप लोग ध्यान से देखते जाएए यह आकरती में आपको बीच में जब मर्जिं हो जाएगी तो आपको ऐसा लगेगा जैसे कि आप मैस्कुलिन को देख रहे हो फिर थोड़े बाद वो मैस्कुलिन कनवर्ट होके फेमिनन दिखेगी और फिर बाद में वो वननेस दिखेगी यह जो बादल का जो यह समा है ऐस तो खूब सारे बादल हमारे घर के बाहर आते रहते हैं पर पता नहीं क्यों मुझे आज शाम को जिसे दिखाया जा रहा है मुझे इस पकार से पुल किया जा रहा था आज मेरा बिब्कुल प्लान नहीं था किसी पकार की चैनलिंग करने का कोई वीडियो बनाने का मैं चु पुशिश करी कि ये मुझे क्या दिखाया जा रहा है क्लेक्टिव के लिए क्या मैसेज दिया जा रहा है तो बात में मुझे समझ में आया कि एक्चली में यहां पर हां ये मैं मानती हूं कि लगबग आज सवेरे से बहुत जादा थूरौट दे डे काफ़ ज़दा सकते हैं कि हां नेगेटिविटी के ऊपर ब्राइटनेस हावी हो रही है बट ये कुछ जादा ही कुछ जो मुझे बाद में मैंने जब अपने प्रभू से पूछा कि प्रभू मुझे क्या बताना चाहते हैं तो मैं अब आपको बताना चाहती हूं कि क्या क्लेक्टिव के ल बहुत से लोग Soul Merging Soul Merging मतलब जिसे कि मैंने बताया है कि आप के आपका थर्ड आई एक्टिव होता है उसके बाद आप एक मर्खबिक अपने फील्ड को आप एक्सपीरियंस करते हो कि आपका अपर ट्रैंगल नोवर ट्रैंगल अब बैलन्स हो गया है मर्जिंग हो गया है मर् दूनों से क्राउन पर या धर्ड आई पर कुछ एक्सेशन फील हो रहा था तो हो सकता है कि अब आप लेक्ट बैलन्स हो रहे हो आपका मर्खबिक फील्ड क्रियेट हो रहा है आप बैलन्सिंग आप एक पगासे आपका यिन यान बैलन्स हो रहा है और बहुत जल्दी आप सोल मर्जिंग एक्सपीजिएंस करने वाले हो और जो अरड़ी सब चीज़े एक्सपीजिएंस कर चुके हैं उन लोगों का रियून होने वाला है कलेक्टिव में मुझे बहुत जादा रियून की एनरजी तो खेर कई टाइम से लगबग एक मैने से आ ही रही थी मैं अपनो सारी सोल मर्जिंग बहुत सारी पॉजिटिविटी यह आने वाली है चीक है मैं साथ में यह फील कर रही हूं जैसे कि जितनी आपने तपस्या करी थी आपको आपकी तपस्या का फल मिलने वाला है बस यह एटेट पोर्टल के बाद अब सारा सब कुछ अच्छा ही होने वाल जो फुल बद्गो सकती है बट ओवर ओल डी एफ के लिए मुझे सिर्फ गुड्नीजी मिल रही है इसे लग रहा कि आपने लिए तपस्या करी है वह उसका फल मिलेगा और डीम की साइट से जो मैंने इसको डिकोड किया है मुझे सिर्फ यूनियन की एनरजी जिसे मिसिंग की एनरजी मुझे चेजिंग की एनरजी जिसे कि वो अब अपने लिए स्टान लेंगे और जो ले रहे हैं मुझे इतने सारे मेसेज़ेस आते हैं आट ओफ माय हेक्तिक शेडूल मैं कमिल्टी में बहुत जादा पोस्ट नहीं डाल पा रही हूं और मैं देख रही हूं कि ब या तो अभी नया नया आप लोगों की बात करना चालू हुई है तो यह मत सोचिए कि वो आप से बात करना नहीं चाहते हैं वो बिलकुल चाहते हैं इस वकत सारा के सारा जो करते हैं रीबर्द प्रॉसेस ओवर हो चुकी है डियम की मुझे बिलकुल यह नजारा देखके ब अगर वह बट वह कुछ चेज कर रहा है वह आपसे अपनी इमोशन छुपा रहा है यह मान सकते हैं वह खुल के अभी आपसे अपने दिल की बात नहीं बोल रहा है हो सकते है कि बहुत से डियम का फूच चक्रा अभी ब्लॉक हो लेकिन उनका लव उनकी मिसिंग अनरजी उनकी चेजिंग एनरजी बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है हो सकते है कुछ डियम लोग इंट्रोवर्ट भी होते हैं या वो खुल के नहीं बोल पा रहा है या इनका इगो उनको खुलने नहीं दे रहा है या वो शाय हो रहे हैं वो अपनी फीलिंग को छुपा रहे हैं बिलकुल इट रिक्वाइस टाइम कहीं आपको भी थोड़ा बहुत सफाई करने की ज़्यादा है कुछ अपनी लेस को पील आफ करना होगा कि जो वो खुल नहीं रहे हैं मैंने बताया है ना कि आप लोग जैसे जैसे आप की डिमेंशन बढ़ता जाता है आपकी लाइफ में और ज़्यादा क्लियर्टी आने लगती है वैसे वैसे ही बिलकुल थड़ाई के बाद आपके डीम को भी आपके साथ बिलकुल जब हम कहते हैं कि सोल सेम ब्लूप्रंट है, सेम एनरजी है तो ऑल्मोच जब आपकी बैलनसिंग हो जाती है धार आई पर उसके बाद जो जो चीजे आपके साथ होती है, reception वैसे ही उनके साथ ही होता है, अगर आपको clarity और ज्याधा clarity आ रही है तो उनको भी और daha clarity आएगी, अगर आपके कामिक हीले हैं हो चुके हैं तो बिल्कुल उनका भी उनके भी सारे कार्मिक्स भी खतम हो रहे होंगी जिस वक्त इतनी अच्छी मुझे energy हो रही है यह देखके के बिल्कुल कार्मिक्स रिलीज हो चुके हैं almost almost उनकी पूरी रीबद प्रॉसस्स अल्मोस्स इसे खतम हो गई है और जिन जो जो कार्मिक्स यह जो भी थाट पार्टी डीम और डीफ के बीच में आएगी मार्क माई वर्ड उन विल बी लिट्रली पनिश्ट अगर थाट पार्टी खतम नहीं होई है थाट पार्टी इतनी चैन नहीं ले पा रहा है तो अब डिवाई इंटर्वेंशन होगा और वन थर्ट पार्टी को पॉनिश्मेंट मिलेगा जो आपको और आपके डीम को और आपको एक नहीं होने देगा क्योंकि जब डिवाई फर्मिन पूरा काम कर लिती है राइट कर्मा भी क्लियर कर लिया है ठीक है आप अटाश्मेंट में नहीं हो आउटकम से कोई अटाश्मेंट नहीं है बिल्कुल आप अपनी जानी पर फोकस हो ठीक है आप बच्छा कुछा जो भी क्लियर्टी है आपने कर ली है उसके बाद डियम आपकी तरफ आ रहे हैं आपको चेस कर रहे हैं आपको कमि पार्टी फसी होती है तो मांक माई वर्ड थर्ड पार्टी को बहुत ही स्ट्रिक्ट पॉनिश्मेंट मिलता है उसके बाद तो यह मुझे बहुत ही स्ट्रॉंग वाली एनरजी पिखोरी क्लेक्टिव के लिए जो मैं आप लोगों से शेयर करें हूं तो जैसे कि मैंने कहा कि कर रहे हैं बिल्कुल आपके डीम अपना को मेंटेन कर रहा है क्योंकि डीएफ सेल्फ लव कर रही है ठीक है आपकी डीम बहुत खुश है क्योंकि आप आप लोगों की इनेजी उनको मिल रही है बहुत ज्यादा एनरजी मत दीजिए यह डिपेंड करता है कि अगर आपके अब आप मिड़ जानी पे हो तो जादा एनरजी मत दीजिए बैलनस में होके बात करिए न्यूट्रल होके बात करिए बड़ जब भी जो टॉकिंग टाउंस में हैं जो बात करते हैं आपको देख देख के शायद वह खुल के बात ना करें शायद बहुत जादा ओपन होके जायका यह कर रहे हों चाहे वहमां से छुपा हों ऑपनी कोणी गश्राइयव सब्द conducting बहुत होते हैं उन्हें एनेजी मिलती हैं और वो भी अपने आपको अब्लता कि बैलेंस खर्थ करते हैं और वह आपकी एनरजी है Play इसकारां से आज be the आज को प्रयास कर रह रहे हैंativo तो मुझे बहुत अच्छी एनेजी आ रही है तो और भी में डिकोड किया है यह नजारा देखके कि जितनी भी नेगेटिविटी है आपके DM साइट से बिल्कुल रिलीज होईगी आपकी तो आलमोड्स्ट रिलीज हुई है 7-7 के Portal से 8-8 के Portal तक आपने पूरी अपनी कार्मिक रिलीज भी किया है नेगेटिविटी भीर रिलीज करी है अपनी टॉकसिटी भी रिलीज किये और फ़ड़ी वहलकि फुलकी है तो तो बिल्कुल फड़ाबत आप ही हो सकती है हलकि-फुलकी ज्यादा कोई ऐसे केंशन वाल बात नहीं थोड़ा बहुत ही हलका फुलका बवाल हो सकता है ज्यादा नहीं पर उच बड़ा कुछ नहीं होने वाला है ठीक है तो सिमिलर्ली आपके डीम के साइट से भी साइड नेगेटिविटी रिलीज हो चुकी है बिलकुल मैं कह सकती हूं कि अब आपके डीम किसी भी डाउट में नहीं है देविस्टॉप दूइंग गोस्टिंग क्योंकि अब उनको क्राटी मिल चुकी है ठीक है ना तो यह एनेजी मै मैं रेसीव कर रही हूं हाँ बस एकी चीज़ का डर है कि हो सकता है कि किसी किसी डीम का आउट ओफ दे कर्मा अगर सपोस्ट आपको सुनने में आता है कि उनकी शादी की बात चल रही है या कुछ इस प्रकार से तो आप घब रही है मत इस टॉपिक पर मैं बात अलग से वी दीम जो है उनकी शादी हो जाती है और हम डीएफ लोग होती है हम लोग या तो हमारी शादी तहनी हो पाती है या अगर किसी की शादी हो जाती है तो वो उनका किसी भी कारण से किसी भी रूप में सेपरिशन हो जाता है तो यह क्यों होता है यूनिवर्स हमारे संग ऐसा क् जेनुएन बहुत ही ऑथन्टिक क्वेशन है मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में इस टॉपिक पर बात करूंगी क्योंकि यह बात सच है कि अक्सर ऐसा होता है कि डियम लोगों की शादियां तैह हो जाती है उनके एंगेजमेंट हो जाती है लेकिन यह हाज रखी है कि शादी ह होने के बाद वो शादी तो हो जाती है क्योंकि उनको कार्मिक सिलिबस मिला है बट वो खुश नहीं होते हैं उस शादी में कर्मा है उनका तो सिलिबस ही कर्म कर्मा है तो कार्मिक होन तो क्लियर करकर नहीं पड़ेगा लेकिन देखें ना आप शादी करके भी वो खुश न करती है तो जल्दी फ्री हो जाती है यह बहुत सारा कर्मा है तो टाइम लगता है अपना कर्मा करने में बट सेपरेट हो जाती है ज्यादतर केस मैंने यह 65-70% यह देखा है क्योंकि कहीं ना कहीं अगर मैं समझती हूं उसका कारण यह है कि नाओ यूनिवर्स även वाँ टू वांच रूफ यू टू पी इंडॉल्जक बने नियू कर czy कार मगला में करिये कि अगर यहांहांए मोक्ष की जरणिए है जांएऊ अपना कर्मा क्लियर कर रहे हो आपको μगला कर्रेव की अपने मोक्ष के लिए है आप अपना फ्रन गने साइकल में आपको डाल के युनिवर्स नए कर्मा आपसे क्रेट करवा के आपके मोक्ष को नहीं कैंसल कर सकते हैं से युअना साइक है अर्फ कैंट लिएमाच कहला है स्वेट होना है इससी लिए हमोन की आपको नोगता है कि बाकीißt बाकी लोग की तरह mü लोग क्यों साथा यहारी है यहां वोच्चने का बाकी ने सर्वाइवल की ऐस भाग ठीव साथ बाकी बाट वेमें इससी को नहीं गाना से ही शादी हो या अगर नहीं भी हो तो एक harmonious union के साथ आप लाइफ में बिलकुल आगे fulfilled feel करते हैं खाला कि मुझे ये बात next video में बतानी थी मैंने out of the emotions इसी video में बोल दी but I can very well understand the emotions ठीक है जो लोग जदतर देखिए कि ऐसे couples की marriage भी होती है जिनकी लिए universe को पता है कि ये marriage में marriage होने के बाद बाकी लोगों की तरह जंदगी नहीं जिएंगे they will like fully dedicated to their soul purpose ठीक है soul mission तो ऐसे जब इतना confidence universe को होता है कि ये couple obsession की energy से marriage नहीं कर रहे हैं ये couple ये जो I mean to say couple I mean ये जो masculine feminine है ये literally surrender है mother Gaia के लिए यहां की vibration बढ़ाने के लिए कभी कभार universe उनकी marriage भी करते है और बहुत सारी marriages हुई भी है तो जिन लोग की marriages हुई है मैं उन लोगों से कहना चाहूंगी you should be honest with the God आपकी ये marriage सिर्फ अकेले अपने romance करने के लिए या 3D में फिर से आगे बच्चे और उसके लिए नहीं है बिल्कुल आपको वो सब enjoy करना है अच्छे से life में बट आप totally 100% अपने आपको after marriage surrender कर दीजे mother गाया के लिए ठीके mother earth के लिए वरना after marriage भी आप आपको life में smoothness नहीं आएगी अगर आप ने अपना पूरा जीवन mother earthly surrender नहीं किया इशारी चीजे बिल्कुल state downloads है universe का आप लोग समझ लीजिए देखिए मैं चैनलिंग करते करते कहां पहुच गई universe मुझे कहां लेके चलेगे चलेगे चलिए overall अब हम बात करते है डीएफ की कि डीएफ की टाइम है आगे आने वाला बहुत ही अच्छ है अब आपकी life में मेरे हिसाब से जो बहुत छे से heart inner work किया है systematic inner work किया है बहुत महत करिये आपकी life में profits है growth है you will feel light in your life, you will feel complete in your life, you will feel whole in your life, you will feel fulfilled, satisfied, है ना आपकी light और bright होएगी देखिए अभी मैं कमेंटिम डारी हो कि एक दो डीएफ के कुछ कोर्ट केस भी हुए judgment भी हुए and they clear, they are getting the judgment, तो काफी मैं देख रही हूँ काफी progress, काफी growth हो रही है हमाई डीएफ की सभी की जन्हों है systematic inner work किया है, they are feeling blessed, they are feeling like उनकी life में एक fulfillment, wholeness आ रही है, they are feeling complete, अच्छी चिख़ अबरे भी आ रही है, abundance भी मिल रही है, satisfied भी है, तो बहुत ही अच्छा है हमारा time आगे, बस हमें अपना inner work करते रहना है, अपनी honesty divine के साथ बना के रखना है, जो लोग अभी chasing energy में है डीएफ, ठीक है, उनको उनका भी आगी transformation होगा, बट कार्मिक रिलीज के साथ, तो जो ज है, विन्हों है feminine का, जो अभी भी obsessed है, DM के message और call के लिए, teasing energy के लिए, ठीक है, तो प्लीज, बाकी overall बहुत ही अच्छी happy feeling, इस विकद आप लोग इस 88 portal के कुछ दिनों के बाद, मतलब, मेभी 5-6 days, और 1 week, आपके अदर और ज़्यदा अच्छी positive urja, आप अंदर feel करोगे, और transformation feel करोगे, अपने आपको upgrade feel करोगे, या आपको dream में message मिलेंगे, कि हाँ, आप upgrade हुए हो, और confirmation के लिए, आपको number मिलेंगे, triple five, triple one, triple eight, ठीक है, तो अपना ध्यान रखिए, इसीक साथ, love you all, God bless you all.